नमस्कार दोस्तों, क्रिप्टो के बैन से हट के थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मेटावर्स कॉइन्स के बारे में आज बात करेंगे जो लॉन्च हो चुके हैं, जो ज़बरदस्त पंप करेंगे। कू कॉइन ऑलरेडी 100 मिलियन का फंड बना चुका है मेटावर्स के लिए, इतनी बड़ी एक्सचेंज है, सात आठ सौ करोड़ अगर लगाने वाली है तो डेफिनेटली मेटावर्स में काफ़ी उछाल आने वाला है। पोकीमॉन गेम जो कि 9 बिलियन डॉलर की कंपनी है, मोटा मोटा देखें तो अस्सी हज़ार करोड़ की कंपनी है, वो मेटावर्स के लिए फ्रेश फंडिंग रेस कर रही है। वो चाह रहे हैं कि मेटावर्स गेम्स वो बनाए। तो ऐसे टाइम पे हमारे लिए ज़रूरी है कि मेटावर्स के टॉप कंपनीज जो मेटावर्स को पावर करेंगी, जो गेम्स बनाएंगी, जो बैकएंड को संभालेंगी, उन टोकन्स को भी यहाँ से पहचानें और देखें कि उनमें हमें कब इन्वेस्ट करना चाहिए, जिससे हमें थोड़े लंबे समय में 3 से 6 महीने के बीच में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। तो ये वीडियो जो है मेटावर्स के प्लेटफॉर्म्स पे बने हुए कॉइन्स की स्पेशल है। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आप पैनिक मत होइए, जो आज चल रहा है इंडिया में आप 15 दिन बाद सोचेंगे कि ऐसा हुआ ही नहीं था। इतनी आम चीज़ है। अगर आप पिछले सिर्फ 6 महीने से इस इंडस्ट्री में हैं, बैन वैन चलते रहते हैं, कम से कम 10 बार हम देख चुके हैं सिर्फ इंडिया में ही। तो पहला कॉइन जो हम बात करेंगे वो रेंडर कॉइन। दोस्तों रेंडर एक इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म है। रेंडर जो है वो basically distributed GPU rendering platform है। जीपीयू क्या होता है? ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट। जो ग्राफिक कार्ड आपके लैपटॉप्स में होता है, वो बड़ी-बड़ी मशीनें जो है अपने जीपीयू को लेंड करना चाहें, अगर गिरवी रखना चाहें डिसेंट्रलाइज तरीके से मेटावर्स गेम्स को पावर करने के लिए, तो ये जो कॉइन है ये इस चीज़ को पावर करता है, ऐसी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करता है जो काफ़ी यूनिक है। अगर आप थेटा कॉइन के बारे में जानते हो तो एक तरह से थेटा फॉर, फॉर गेमिंग है बेसिकली ये। तो जो है लोगों के लैपटॉप्स को, सुपर कंप्यूटर्स को एक साथ इकट्ठा करके दुनिया भर में गेमिंग को पावर करेगा। यूनिक कॉन्सेप्ट है, मुझे लगता है कि इसकी काफ़ी गुंजाइ-, गुंजाइश है। जैसे गेमिंग और वर्चुअल रियलिटी आगे जाके पॉपुलर होगी, मुझे लगता है कि सर्वर्स की काफ़ी ज़्यादा कमी होने वाली दुनिया में। तो ऐसे टाइम पे एक ऐसी करेंसी, एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसी टेक्नोलॉजी जो दुनिया भर के लोगों को जीपीयू डिसेंट्रलाइज करने में हेल्प करेगी, उसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा चांस है दोस्तों। और जो लोग अपना जीपीयू रेंट करेंगे उसको गैस फीस या, अ, जो भी इससे अर्निंग होगी उसके थ्रू रिवॉर्ड किया जाएगा। तो काफ़ी यूनिक प्लेटफॉर्म है। नेटफ्लिक्स और अमेजॉन ऑलरेडी ऐसी टेक्निक्स को यूज़ कर रहे हैं, थेटा जैसे कॉइन्स को यूज़ करके, तो इसका भी काफ़ी अच्छा चांस है। अपने आप ही यूनिक है। मैंने रेंडर नेटवर्क जैसा और कोई क्रिप्टो नहीं देखा है जो गेमिंग की ग्राफिक रेंडरिंग को ग्लोबली डिसेंट्रलाइज कर रहा हो। बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया, ज़्यादा हमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो टोकनॉमिक्स के बारे में पढ़ें। इन फुल डिस्क्लोजर, इनमें से कोई भी कॉइन में मैंने अभी तक इन्वेस्ट नहीं किया है। अगला जो है काफ़ी high profile high quality game है स्टार एटलस, जिसके बारे में पहले बात कर चुका हूँ। अच्छा परफॉर्म कर रहा है इसका कॉइन ऑलरेडी। क्या है ये गेम? ये बेसिकली स्टार वॉर्स के कॉन्सेप्ट के ऊपर बनी हुई एलियन स्पेसिफिक गेम है। इसकी मुझे सबसे अच्छी बात क्या लगती है दोस्तों कि इसकी जो ग्राफिक्स की क्वालिटी है वो बेहद ही ज़्यादा है। आप देख सकते हैं इसकी गेम के अंदर, इसकी वेबसाइट के अंदर जो कैरेक्टर्स इन्होंने यूज़ किए हैं, जो एन एफ टीज़ यूज़ किए हैं इन्होंने, वो जो है कलेक्टेबल्स वो बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी के हैं। तो एक कंपनी की सबसे बड़ी गुणवत्ता ये पता चलती है कि वो अपनी गेम में सीरियस हैं कि वो कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं ग्राफिक्स को बनाने के लिए। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत सारी गेम्स बन रही है इस समय एनएफटी पे जो पंप एंड डंप होती है, जो केवल लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, पैसा लेने के लिए, बाद में डंप करने के लिए होती है। बट यहाँ पर पता चलता है इसको देख के कि जो इस तरह से लीडर बोर्ड बना रहे हैं, मार्केट प्लेस बना रहे हैं, एनएफटीज बना रहे हैं और इन्वेस्ट कर रहे हैं अपने ग्राफिक्स के अंदर, उससे पता चल रहा है कहीं ना कहीं कि इनकी टीम काफ़ी सीरियस है एक ऐसी गेम को बनाने के लिए जो यूनिक है, जो एलियन स्पेसिफिक है, स्टार वॉर स्पेसिफिक है। और टोकनॉमिक्स को अगर हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये टीम जो है दे आर लंबी रेस के घोड़े हैं, they are here to stay. तो ये जो है एक वन ऑफ द गेम्स है जिसको मैं लुक फॉरवर्ड टू करूँ, जो एक्सी इन्फिनिटी किलर बन सकता है। और इसकी प्रोग्रेस भी अच्छी चल रही है कुछ दिनों से, काफ़ी अच्छा। इसके दो कॉइन है, एक इसका यूटिलिटी कॉइन है जो है एटलस और दूसरा है पॉलिस जो इसका गवर्नेंस टोकन है। तो दोनों पे आप निगाह रखिए, अच्छा रिटर्न देंगे। इंजन के बारे में हम ऑलरेडी जानते हैं, इंजन के बारे में मैं छः महीने से बात कर रहा हूँ। मैंने लोगों को इंजन जो है बहुत सस्ते रेट पर दिलवाया है, पर इंजन के ऊपर इंजन से संबंधित और कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिसको हम भुना सकते हैं। जैसे एक इंजन बेस्ड आईडीओ प्लेटफॉर्म आ रहा है। आईडीओ से आप सब लोग मेरे चैनल के सदस्य भली भांति वाकिफ़ हैं। आईडीओ जो है नए कॉइन्स को लॉन्च करने के लिए होता है, पर ये लॉन्च पैड है। इंजन स्टार्टर के ऊपर जो है आईडीओज आएंगे और जैसा कि आप जानते हैं, आपको अगर आईडीओ में पार्टिसिपेट करना होता है तो आपको लॉन्च पैड के नेटिव टोकन को गिरवी रखना पड़ता है। इन्होंने ऑलरेडी अपना आईडीओ का जो है launch road map already explain कर दिया है। दिसंबर जनवरी में चार पांच आईडीओज इनके आ रहे हैं और जो इनके पीछे आईडीओ आए भी हैं वो भी फुली सब्सक्राइब हुए हैं। इससे पता चलता है कि इस पर क्रेडिबिलिटी है। इंजन एस्टर, इंजन स्टार्टर जो है प्लेटफॉर्म, उसके ऑलरेडी अच्छे फॉलोअर्स हैं और इसके ट्विटर को देख के पता चलता है कि अच्छे खासे दो ढाई लाख फॉलोअर्स ऑलरेडी ट्विटर पे हैं। तो इंजन स्टार्टर या कोई भी आईडीओ लॉन्च पैड जो है उसके नेटिव टोकन का मैं बड़ा फ़ैन हूँ, क्योंकि चाहे वो गेम जोन हो चाहे बीएससी पैड हो, इतने लोग उसको स्टेक रखते हैं ताकि वो लॉटरी जीत सकें। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक ये ऐसा आईडीओ प्लेटफॉर्म है, इसके नेटिव टोकन को आपको निगाह में रखना है, आपको प्राइस ट्रैक करना है और अगर आपको डंप में दिखे तो आप इसको खरीद सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि अगर आपको टोकन गिरवी रखना है तो आप एक पर्टिकुलर टास्क, एक पर्टिकुलर लेवल जो है वो आप अचीव कर सकते हैं अगर आप आईडीओज में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो ये दोस्तों Enjin starter special special mention है इस वीडियो में। वंस अगेन, ना मैंने अभी खरीदा है और ना ही मैं इनकी टीम को जानता हूँ, ना ही मेरा कुछ उद्देश्य है किसी भी तरह की पेड एंडोर्समेंट लेने का, बट मुझे लगता है कि बहुत सारे B S C pad, ADA pad, Tron pad already pump कर चुके हैं। इंजन स्टार्टर एक नई स्टेज पर है, तो इसको जो है आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। इससे हम अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। बाकी सारे कॉइन्स जो मैं इस वीडियो में कवर करूंगा उनसे शायद दो गुना, तीन गुना, चार गुना की अपेक्षा है, बट इंजन स्टार्टर के नेटिव टोकन से मुझे काफ़ी ज़्यादा अपेक्षा है दोस्तों। तो इंजन स्टार्टर को आपने ध्यान में रखना है, एटलस गेम को आपने ध्यान में रखना है और अपनी एक लिस्ट बना के रखनी है कि भैया इसके प्राइस को मैं निगाह में रखूँ। अगर आपको डंप दिखता है किसी दिन तो उस न्यूज़ को पढ़ के अगर कोई, जैसे फड आज इंडिया की मार्केट में फड आया, डंप हुआ, आपने मैंने फटाफट से बिटकॉइन खरीद ली सात लाख रुपए के, तो आपको वही स्ट्रैटेजी अपनानी है ऐसे यूनिक इंटरेस्टिंग टोकन्स के लिए। अगला जो दोस्तों वो है अल्ट्रा। अल्ट्रा भी एक एनएफटी मेटावर्स स्पेसिफिक प्रोजेक्ट है, आ, अच्छा परफॉर्म कर रहा है, 20-25% आज भी बढ़ा है। तो क्या है ये बेसिकली एक नया प्लेटफॉर्म है गेमर्स के लिए, जो बेसिकली सारी गेमिंग संबंधित फीचर्स जो है वो एक ही प्लेटफॉर्म पे लेके आता है। लाइव स्ट्रीमिंग करनी है आपको, आपको एनएफटीज खरीदने हैं, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग करनी है, कॉन्टेस्ट रन करने, लीडर बोर्ड रन करने, जो भी गेम्स के अंदर एट्रीब्यूट्स होते हैं, मर्चेंडाइज से लेकर लीडर बोर्ड से लेकर, वो सारी टेक्नोलॉजी ये प्रोवाइड करता है। तो अगर मेरे को आज गेम बनानी है, मैं एक्सी इन्फिनिटी हूँ या मैं स्टार एटलस हूँ, तो मुझे अगर स्क्रैच से डेवलप नहीं करनी एक फीचर और उनके पास जाता हूँ तो मेरी डेवलपमेंट कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, मेरा टाइम बचता है, मेरी कॉस्ट कम लगती है। और इनके पास ऑलरेडी सेकेंडरी मार्केट इकोसिस्टम है, मतलब इन्होंने ऑलरेडी अपने अपने एजेंट्स फ्रीलांसर्स बिठा रखे हैं जो ये सब इनके लिए काम करते हैं। तो ये एक प्लेटफॉर्म था। अगला जो दोस्तों वो स्पेशल मेंशन है Hector DAO के लिए, जो बेसिकली एक डाओ प्लेटफॉर्म है। डाओ प्लेटफॉर्म के बारे में मैं काफ़ी टाइम से समय से बात करता आ रहा हूँ। तो बेसिकली परफॉर्मेंस वाइज पहले हम टोकनॉमिक्स के बारे में बात करते हैं, प्राइस के बारे में बात करते हैं। अच्छा पंप कर रहा है टोकन, कैसे काम करता है बेसिकली, तो लिक्विडिटी पूल जो बनते हैं उनको ये बेसिकली बैक एंड पे पावर करता है। किसी भी एक्सचेंज को, किसी भी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज को अगर लिक्विडिटी पूल चाहिए तो ये जो है 100% लिक्विडिटी पूल प्रोवाइड करता है। मैं आपको सबसे बड़ा उदाहरण आज देता हूँ। कल जो है हमारी इंडियन एक्सचेंजेस जो है फटी, मैं स्पेशली इसलिए आज इसको कवर कर रहा हूँ क्योंकि ये रियल लाइफ एग्जाम्पल है। इंडियन एक्सचेंज फटी, बहुत ज़्यादा सेल हुआ, इंडियन एक्सचेंजेस के पास लिक्विडिटी नहीं थी, लोग खरीद नहीं रहे थे, तो इंडियन एक्सचेंजेस को प्राइस डंप करना पड़ा unnecessarily. They were not able to earmark their price और match the price of the global price for the same currency, जो कि एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिनेरियो है। सेम बिटकॉइन अगर मुझे ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे छप्पन हज़ार डॉलर का यानी पैंतालीस लाख का मिल रहा है, तो क्यों इंडियन एक्सचेंजेस को पैंतीस लाख का बेच रहे हैं? क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग सेल कर रहे हैं और खरीदने के लिए हो नहीं पा रहा है क्योंकि आई एन आर डिपॉजिट्स नहीं काम कर रहे हैं। तो ऐसे टाइम पे इस तरह के लिक्विडिटी प्रोटोकॉल जो है एक्सचेंज को या किसी भी डिसेंट्रलाइज सेंट्रलाइज एक्सचेंज को डूबने से बचाता है। ऑलमोस्ट अगर आप देखें, कल मुझे एक समय ऐसा लग रहा था, मुझे भी एक बार डर लगा कि यार इतनी सेलिंग ना हो जाए कि एक्सचेंजेस बंद हो जाए, एक्सचेंजेस का, का को, को ताला लग जाए, क्योंकि वो अगर आप बेच रहे हैं तो कोई तो आपको पैसे दे रहा है, जब कोई खरीद नहीं रहा तो वो एक्सचेंजेस की जेब से पैसे जा रहा था। तो इस तरह के डाओ प्लेटफॉर्म्स हेक्टर जैसे एक्सचेंजेस को, क्रिप्टोज को लिक्विडिटी प्रोटोकॉल प्रोवाइड करते हैं। तो और इसके कारण क्या होता है, जब ये लोग इसके टोकन जो कि लिक्विडिटी इतनी ज़्यादा प्रोवाइड करते हैं, एक्सचेंजेस किसी भी दाम पे इनको रिटर्न देने को तैयार होते हैं। तो हेक्टर जैसे प्लेटफॉर्म्स पे आपको एपीवाई ज़्यादा मिलता है, रिटर्न ज़्यादा मिलता है, और इसके टोकन को स्टेक करके रिवॉर्ड करके लॉन्ग टर्म में चाहे टोकन की वैल्यू बढ़े ना बढ़े, ये ऑलमोस्ट एक स्टेबल कॉइन की तरह काम करता है। हालांकि रिस्क होता है डंप होने का, बट ऑलमोस्ट स्टेबल कॉइन की तरह काम करता है। इसमें आपको स्टेकिंग से इतना रिवॉर्ड मिल जाएगा क्योंकि किसी ना किसी समय कोई ना कोई पैसा उधार इनसे मांगेगा और इनके टाइप होते हैं ऑलरेडी एक्सचेंजेस के साथ कि भैया जब भी हमें ज़रूरत पड़े आप हमको 10 मिलियन प्रोवाइड कर देना। टीम की बात करें, टीम काफ़ी स्ट्रांग है, यूरोपियन टीम है, तो यूरोपियन टीम हमेशा मुझे लगता है कि ज़्यादा क्वालिफाइड और ज़्यादा लेजिस्लेशन को ध्यान में रख के काम करती हैं। तो दोस्तों ये चार पांच कॉइन आप नोट कर लीजिए एक पेपर पे, मेटावर्स की जब जब बात आए, मार्केट जब थोड़ी सी सेटल होती है तो इन कॉइन्स में काफ़ी ज़बरदस्त पंप आ सकता है। तो आपको ध्यान में रखना है, समय से आगे चलना है। हमेशा हमें कॉइन्स को तब नहीं देखना जब वो 200-400% पंप हो चुके हैं। जैसे काफ़ी लोग एकदम से अब कह रहे हैं कि अच्छा एलरॉन्ड खरीदना चाहिए क्या, मैं कभी ऐसे कॉइन्स की बात नहीं करता जो ऑलरेडी पंप हो चुके हों। हमें हमेशा समय से पहले चलना है, पेपर पे नोट करके चलना है, जब इन कॉइन में डंप आए तब डीसीए करना है। दोस्तों एक बार लास्ट में मैं आपको इंडियन एक्सचेंजेस के बारे में बोलूँगा कि 3-4 दिन रुक जाइए, आपको सेम प्राइस मिलेगा जो आपको परसों मिल रहा था, और उससे में आप पछताएंगे। तो पैनिक सेल बिल्कुल मत कीजिए कीजिए। और इंडिया में कोई भी क्रिप्टो बैन नहीं होने वाला है, इस बात को अपने दिमाग से निकाल दीजिए। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।